तो भक्ति के द्वारा ही मिलेगा और किसी मार्ग से नहीं मिलेगा यह अंत में आपको बताया गया और यह भी बताया गया कि भक्ति के सब अधिकारी हैं लेकिन ध्यान दो तीन क्लास है अधिकारियों में नंबर एक शास्त्रे युक्तवुचनिपुणा सर्वथा दिर्ण निश्चया प्रवडश्रद्धो धिकारी जा सभक्ता गुत्तमों मता उत्तम अधिकारी कौन है और मध्यम अधिकारी कौन है और थर्ड क्लास का अधिकारी कौन है तीन क्लास बना दिये उत्तम अधिकारी वो है जो शास्त्रों बेदों के ज्यान में भी परिपूर्ण हो और जुक्ति लॉजिक उससे भी सबसिद्धी किया हो उसने संसार क्या है, जीव क्या है, माया क्या है, भग्मान क्या है, मन क्या है, शरीर क्या है, सुख क्या है, दुख क्या है सब गहराई से शास्त्रों के द्वारा समझे हो नमबर दो द्रण निश्चया समझने के बाद द्रण निश्चय भी आवच्चक है नई समझ लिया उसके बाद भूल गे द्रण निश्चय कब होगा जब बार-बार चिंतन करोगे श्रोत अब्या फिर मन अब्या चिंतन का रिवीदन अब तीसरी शर्थ क्या प्रवढश श्रद्धा श्रद्धा द्रड़ो दुल मुल ने पक्की श्रद्धा भगवान भी डिगाना चाहे तो डिगैना हो नचिकेता और जमराज का संबाद है कठो पनिशद में जमराज ने बर मांग बर देने को कहा नचिकेता को कि संसार का सुख ले लो खुब बढ़िया बढ़िया तुमको राजा बना दे हजारों श्त्रियां हजारों हाथी गोड़े महल सब दे दे बिना कमाएं औरे अच्छा स्वर्ग दे दे अब बड़े आई श्रद्ध है वा जमराज ने कहा है तो बड़ा पक्का है सुनता ही नहीं कुछ इतनी लालच दे रहे हैं तो उन्होंने का अच्छा सुनों बेटा अन्यच्रेयो न्यदुतैव प्रेयस तयो श्रेय आददानस साधु भवति प्रियते अर्थात ज्यावू प्रेयो ब्रिनीते कठोपनिशत दो मार्ग होते हैं एक श्रेय एक प्रेय हम रोज आप लोगों को यही तो बता रहे हैं जो भगवान की ओर ले जाए श्री कृष्ण की ओर वो श्रेय जो माया की ओर ले जाए वो प्रेय तो जो श्रेय की ओर जाता है तो साधु भवति उसको लक्ष मिल जाता है आनंद प्राप्ति दुख निब्रित्ति का अहिए ते अर्थात जो प्रेय को अपनाता है संसार में सुख मान करके उसके पीछे भागता है यह प्रेय वो दुखे ही दुख पाता है बंदनें बंदन पाता है चौरासी लाक में घूमता रहता है बस दो मार गए अब दो में एक की ओर जाना पड़ेगा कोई यह कहें मैं इस चक्कर में पड़ता ही नहीं हूं तुम्हारे से यह प्रेय के प्यंडिंग में रहोगे यह नहीं हो सकता यह आसंभव है आकर्मा नहीं रह सकते अनन्द की प्यास नैचुरल है वो तुमसे कर्म करवाएगी तुम इधर की हो चाहिए उधर के हो यह अलग बात है अपना अपना मत है अपना इपनी बुद्धी है या दोगों के द्वारा जो बुद्धी जिसको मिल गई उधर भाग पड़ा एक ने कहा आरे तुम क्या नोकरी के चक्कर में पड़े हो हजार दो हजार दस हजार एक ल अच्छा है तो गुलामी करने के ज़रूरत क्या हो गया डाकू लेकिन कर्म करना पड़ेगा इन दो मार्गों में एक की और जाना पड़ेगा तो भक्ती मार्ग ऐसा मार्ग है कि इसमें पूर्ण योग्ध्य नंबर एक वाला अधिकारी वो है जो शाष्ट्र और जुक्ती में निपुण हो सब दिर्ण निश्चय हो और श्रद्धा भी प्रगार हो उसका पतन नहीं हो सकता कोई उसको गिरा नहीं सकता सब फिलाप्टी उसको मालूम है उसके सपास कोई आके कहे श्री कृष्ट ने तो क्राम प्रोध लुम से पड़े नहीं थे तुम क्या उनके पीछे पड़े हो एक एक इस्त्री के दद्दस बच्चे को काम रही थे इंपॉसिबल अरे ये अर्जुन वगेरा सब संसारी थे हजारों लाखों मर्डर किया हो कहते हो कि सरबत्र भगवान को देखते थे हाँ यार बात तो ठीक कहते हो तुम ओ गया चक्कर में क्योंकि उसने समझे ही नहीं था फिलोस्पी भगवान और महापुरुषों का कार्ज योग माया से होता है माया से नहीं होता हो हमारा माया से होता है माया के अंडर में है इसलिए उत्तम अधिकारी वो है इसलिए तद्विज्ञानार्थमसा गुरुमेवा विगच्चेत समिक्पानि शोत्रियम ब्रह्मनिष्टम बेद कह रहा है मुंडको पनिष्ट एक दो बारा तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्णेन सेवया तुपदे चंतिते ज्ञानम चार चौतिश गीता तस्माद गुरुम प्रपद्जेत जिग्या शुष्ट्रेय उत्तमम शाब्देप परेच निशनातम भागवत ग्यारा तीन यक्कैस अर्थात सब शाष्ट्रवेद कहते हैं कि शोत्रियम ब्रह्मनिष्ट गुरु बनाना अगर खाली प्रेमी को गुरु बना लिया तो वह कहेगा भगवान से प्रेम किये जाओ अरे कैसे करें कैसे वैसे नहीं बस किये जाओ वो ना लॉजिक से समझा सकेगा और ना बाइपोटेशन तो हमारे तर्क हमारे डाउट हमारी शंकाएं बनी रहेंगी दुख दुख तो कोई भी आके हमको बर्गला देगा हम खुदा ही गिर जाएंगे सोच के अकेले में ऐसा है तो पिर ऐसा क्यों है नंबर दो का अधिकारी जह शास्त्रा दिश्वानी पूना हां श्रद्धावान सतु मध्यमा जो शास्त्रादिक का ज्यान तो न रखता हो लेकिन श्रद्धा हो ती हैं ओ भी मीडियम है अगर कोई कुसंग न मिला तो वो भी पार हो जाएगा लेकिन इस संसार में रहे के कुसंग न मिले यह तो असंभव है और कुसंग तो इतना भयानक होता है एक छण का कुसंग मिला था अजामिल को वो पापियों के एक जाम्पिल बन गया एक छण का कुसंग मिला था सो भरी मुनी को और वो पुचास लड़कियों से ब्या करके पाँच हजार बच्चों के बाप हो गए एक छण का कुसंग तरंगाईता अपी में संगात समुद्रायन थी एक छण का कुसंग ओ बड़ बड़ योगींद्र मुनींद्र को समाप्त कर देता है इसलिए श्रद्धावान को तो होश्यार रहना पड़ेगा किसी की बात सुनो मत किसी को सम्याने की चेश्टा करो मत बसाधना किये जाओ तो वो श्रद्धावान भी पार हो जाएगा और तीसरा है जो भवेत कोमल अश्रद्धा सा कनिष्ठा निगध्यते जो कोमल अश्रद्धा वाला है यानि धुल्मुल भगवान अंदर बैठे हैं लेकिन बैठे हैं कि नहीं बैठे हैं क्या पता भगवान सर्ब ब्यापक है लेक रपालु जी कह रहे थे सर्ब ब्यापक है अरे बैश देखो ऐसा है कि पानी में नमक डाल दो और उसको पीओ तो पानी नमकीन लगेगा पूरा गिलास बर तो भगवान सर्ब ब्यापक है और हम उसी का इस्तेमाल कर रहे हैं देख रहे हैं सुन रहे हैं सूंग रहे हैं खाती रहे हैं तो उनका अनभो क्यों नहीं होता कुछ जमती नहीं बात लेकिन संत लोग कहते हैं बड़े बड़े ठीक होगा लेकिन क्या ठीक होगा आप लोग में बहुत से ऐसे चोरी चोरी करते हो ठाकुर जी भी जानते हैं उनके जन भी जानते हैं आपके चोरी को जो निशद्य जन मंत्र एते तद राजा बेद तो रिक बेद में एक मंत्र है कि दो आजमी बंद कमरे में बैठ कर जो प्राइबेट बात करते हैं वह नोट हो रहा है तो प्राइबेट तुम यो लोग सोचते हो कोई नहीं जानता तर नोट होता है तो सबका फल मिलता है तो तीन प्रकार के अधिकारी हैं तो जो शास्त्रों के द्वारा तत्पज्ञान प्राप्त करते हैं ब्रह्मनिस्ट संत के द्वारा और श्रोत्रिय संत के द्वारा वे कहते हैं कि देखो भक्ती समष्ट शास्त्रों में बताई गई है कोई ऐसी बुक नहीं जिसमें भक्ती के अलावा और किसी मार्ग से भगवान मिले हो आनंद मिले हो अरे बेदेई को देख लो नारायन परा बेदा सब्वेद भगवान परक हैं देवान हरायनां गजाहा दो पाँच पंद्रा नारायन परो जोगहा नारायन परम ज्ञानम सब भगवान की ओर ले जाने के लिए मार्ग बने हैं हम अलपग नहीं समझते और महापुर्शों के द्वारा समयाई बात को मानते नहीं इसलिए सब गड़बड हैं ब्रह्मा कह रहा है ध्यान दो ब्रह्मा जिसने सब से पहले बेद को देखा और बेद का अर्थ वो नहीं समझ सका तेने ब्रह्मरदाय आदिकवे मुहियंति जत्सूरया तो भगवान ने कृपा करके उसके हरदय में बैठ करके और ज्ञान दिया तब बेद को समझा उसने और कहा उसने भगवान ब्रह्मकार्ष्थेन त्रिरन्वीक्च्यमनीशया पदध्यवस्यत कूटस्थो रतिरात्मन यतो भवेद अरे मनुष्यो तुम्हारी बुद्धी बहुत थोड़ी है तुम शाष्ट्रबेद का अध्येन भलेई कर लो वो भी मुश्किल है कल जुग में ओ इतने लंबे चौड़े हैं वो शाष्ट्रबेद कि तुम्हारी उमर समाप्त हो जाएगी तुम पढ़ भी नहीं सकोगे और फिर उनके विरोधा भास को समाधान करके समन्वे करके पार हो जाओ यह तो त्रिकाज में असंभव है मैं बता रहा हूं तीन बार बेदों का मन्थन करके मैंने एक निश्चे बता दिया है सुन लो तेवल स्री कृष्ट में मन लगा कर अनन्य भक्ति करो यह सार है बेदों का बेदव्यास ने भी कहा उभी भगवान के होतार हैं आलो ड्यसर्ब शास्त्रा नी विचार्ज चपुनः पुनः चहों शास्त्रों का मन्थन किया बार भार हुनः पुनः और यह निश्चय किया कि केवल भगवान की भक्ति ही करना और कुछ नहीं करना पद्नपुरान कहता है। स्मर्तव्य सततं विश्णुर्विश्मर्तव्यो नजातुचित सरवे बिधिनिशेधा आश्यू रेतयो रेवकिंकरा ये तमाम बिधिनिशेध जो बेदों में बताए हैं बिधिनिशेध क्या ये करो ये करो ये करो ये बिधि ये ना करो ये ना करो ये ना करो सत्यम्बद धर्मन्चर सच बोलो धर्म का पालन करो जूट ना बोलो अधर्म ना करो ये बिधी निशेद है तो सारे बिधी निशेद का सार क्या निरंतर भगवान का स्मरन करो ये बिधी भगवान को एक छण को न भूलो ये निशेद उद्धो सरी के परमहंस से भगवान ने श्री कृष्ण ने कहा ज्यारा बारा तेरा मत कामार मनम ज्यार मस्वरूप बिदो बलाह ब्रह्ममाम परमम प्रापु संगाच्छत सहस्त्रशा ग्यारा बारा तेरा बागवान उद्धो मेरे सुरूप को न जानने वाली गोपिया केवल काम भाव से मेरी शरण में आ गई प्यार कर लिया मेरे रूप को देख करके मेरे गुण को देख करके गोबि गोलो गई इसलिए तसमात्त मुद्धवोत स्रज्य चोदनाम प्रति चोदनाम प्रबृत्यंच निबृत्यंच श्रोतब्यं श्रूतमेवच नामेकमेवशरणम आत्मानम सर्वदेहिनाम याही सरबात्न भावेन जयास्या यकुतो भया ग्यारा बारा चौदा पंद्रा ये विधी निशेद ये सब चक्कर छोड़ो उद्धो बस केबल मेरी शरनागती मन से करो बस तो साप शाष्ट्रों बेदों का एक वाक्य है भगवान की भक्ती ही उनका मन से उस्मरण ही एक मात्र लक्ष को प्राप्त करा सकता है हाँ शौनकादिक परमहंसों ने जो प्रश्ण किया था बारा दिन पहले उसको कल हल करना है जो जो भक्ता है जो बहुचर चर चरुब है